इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bank nifty, निफ्टी और finnifty के उन इंपॉर्टेंट लेवल्स की जिनके ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे कल हम इनमें ट्रेड ले सकते हैं। तो पहले तो हम बात कर लेते हैं bank nifty के zero hero trade की कि कल किन लेवल्स के ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन पे हम bank nifty में zero hero trade लेने वाले हैं। उससे पहले मैं आपको मेरे आज के ट्रेड के बारे में बता देता कि आज मैंने कौन कौन से ट्रेड लिए थे। देखो, कल हम ऑलरेडी बात करके गए थे, यदि मार्केट ने अड़तालीस चार सौ के लेवल को ब्रेक किया छोटा मोटा गैप डाउन देने के बाद, तो हम यहाँ पे एक ट्रेड लेने वाले हैं कॉल बाइंग का। तो ये एक तो कॉल बाइंग का ट्रेड लिया था जिसमें मेरा लॉस हुआ था, छोटा सा लॉस हुआ था, ज्यादा मैंने यहाँ पे क्वांटिटी यूज में नहीं ली थी। और फिर मैंने यहाँ पे bank nifty में दूसरा जो ट्रेड लिया था वो लिया था इस सपोर्ट जोन के ब्रेकडाउन पे। पहला रीजन इस सपोर्ट जोन का ब्रेकडाउन, दूसरा रीजन इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन, और तीसरा रीजन था यहाँ पे इस एम पैटर्न का बनना। तो इन तीन रीजन की वजह से मैंने यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड लिया था जिसमें अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ था और अच्छी खासी क्वांटिटी मैंने यहाँ पे यूज में ली थी। दो बार मैंने यहाँ पे क्वांटिटी यूज में ली थी। पहली क्वांटिटी तो मैंने ऐड की थी, एक सेकंड बता था, पहली क्वांटिटी तो मैंने यहाँ पे ऐड की थी और दूसरी क्वांटिटी जो ऐड की थी ये जो बाद में दो शूटिंग स्टार कैंडल बनी है बाद बार बार में, और इन शूटिंग स्टार कैंडल के बाद में जैसे ही मार्केट ने लो को ब्रेक किया वैसे ही मैंने यहाँ पे और अपनी और क्वांटिटी ऐड की थी। करीब मैंने यहाँ पे अपनी 90% क्वांटिटी के साथ ट्रेड लिया था। तो ये दो ट्रेड थे जिसमें से पहले ट्रेड में तो हमारा लॉस हुआ था और दूसरे ट्रेड में हमारा प्रॉफिट देखने को मिला था। अभी हम बात करते हैं हमारे कल के zero hero trade की। और देखो कल का जो zero hero trade है ना और जो कल का trading डे है वो बहुत सिंपल रहने वाला है, क्योंकि कल हमारे पास ना ज्यादा ट्रेड लेने के चांसेस है ही नहीं। जिस हिसाब से मार्केट ने अभी कैंडल्स बनाई हुई है, जिस हिसाब से मार्केट अभी काम कर रहा है ना, तो हम कल के मार्केट में ज्यादा कुछ कर नहीं सकते। हमें कल का मार्केट ना मजे से बैठ के देखना पड़ेगा, उसके बाद ही हम मार्केट में कुछ कर पाएंगे। तो पहले तो हम बात करते हैं हमारे zero hero trade की। तो देखो हमारे zero hero trade के जो लेवल रहने वाले वो रहने वाले अपर साइड का लेवल रहेगा अड़तालीस चार सौ पचास, ठीक है, ये रहेगा हमारा अड़तालीस चार सौ पचास अपर साइड का लेवल। और जो हमारा डाउन साइड का लेवल रहने वाला है वो रहने वाला है अड़तालीस पैंसठ, अड़तालीस हजार पैंसठ या फिर फोर्टी एट थाउजेंड, अड़तालीस हजार। इन दो लेवल्स के लिए हम यहाँ पे एक पुट ले, आ, पुट का, पुट बाइंग का ट्रेड लेंगे। वो कैसे लेंगे मैं बता देता। देखो ये जो अड़तालीस हजार पैंसठ का लेवल है ना, ये है रिस्की ट्रेडर्स के लिए, ठीक है। जितने भी रिस्की ट्रेडर्स हैं वो इस लेवल के ब्रेकडाउन के बाद अपना पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। zero hero trade भी आप यहाँ पे ले सकते हो और आप अपना नॉर्मल ट्रेड भी यहाँ पे ले सकते हो। यदि सेकंड हाफ में मार्केट इस लेवल को ब्रेक कर रहा है तो आपका ऑब्वियसली zero hero trade होगा, और यदि मार्केट ने इस लेवल को फर्स्ट हाफ में ब्रेक किया तो ये आपका नॉर्मल ट्रेड रहने वाला है। और जितने भी सेफ ट्रेडर हैं वो अड़तालीस हजार के लेवल का ब्रेकडाउन होने तक का वेट करेंगे कि जब मार्केट अड़तालीस हजार के लेवल का ब्रेकडाउन देगा तभी हम यहाँ पे zero hero trade लेने वाले हैं। ये तो होगा हमारी एक कंडीशन कि हमें पुट बाइंग का ट्रेड कब ले सकते हैं, पहली कंडीशन। अभी देखो इसी लेवल पे हमारी एक और कंडीशन बन के आ रही है, वो क्या बन के आ रही है उसको भी बताता मैं कि यदि मार्केट, एक सेकंड, इस लेवल का ब्रेकडाउन ना दे, अड़तालीस हजार और अड़तालीस हजार पैंसठ के लेवल के अराउंड में मार्केट ब्रेकडाउन नहीं दे और मार्केट यहाँ पे कोई डब्ल्यू पैटर्न कोई या फिर कोई भी किसी भी टाइप का कोई पॉजिटिव पैटर्न बना के ब्रेकआउट दे, तो हम यहाँ पे एक कॉल बाइंग का भी ट्रेड ले सकते हैं। ये भी हम zero hero trade में काउंट कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारे दो ट्रेड। यदि मार्केट ने 48,000 के लेवल को ब्रेक किया तो हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड लेंगे। दूसरा ट्रेड है हमारा, यदि मार्केट ने 48,000 के लेवल के अराउंड, अराउंड एक पॉजिटिव पैटर्न बनाया और उस पॉजिटिव पैटर्न का ब्रेकआउट दिया तो हम यहाँ पे एक कॉल बाइंग का भी ट्रेड ले सकते हैं। अभी हमारा जो तीसरा ट्रेड है वो रहने वाला है अड़तालीस हजार चार सौ पचास के लेवल से। कैसे? यदि मार्केट ने सेकंड हाफ में सेकंड हाफ में अड़तालीस हजार चार सौ पचास के लेवल को ब्रेक किया तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का, सॉरी, हम यहाँ पे एक कॉल बाइंग का ट्रेड लेने वाले हैं। ये हो गया हमारा थर्ड ट्रेड। और हमारा जो चौथा ट्रेड है वो रहने वाला है यदि मार्केट ने अड़तालीस चार सौ पचास के लेवल के अराउंड में कंसोलिडेशन किया या फिर यहाँ पे कोई भी नेगेटिव पैटर्न बनाने के बाद उसका ब्रेकडाउन दिया तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं। तो ये चार ही ट्रेड मेरे को कल bank nifty में नजर में आ रहे हैं। इन चार ट्रेडों को आप कैसे भी ले सकते हो, मतलब आप zero hero trade में लोगे तो आपको ऑब्वियसली ज्यादा प्रॉफिट होने वाला है क्योंकि मार्केट ज्यादा देर कंसोलिडेशन कर चुका होगा, ज्यादा परफेक्ट लेवल्स बना चुका होगा उस टाइम तक। और यदि मार्केट ने फर्स्ट हाफ में दिया तो आप इसे नॉर्मल ट्रेड के हिसाब से ले सकते हो और आपका जो टारगेट निकल के आएगा वो अस्सी से हंड्रेड पॉइंट का यहाँ पे टारगेट निकल के आने वाले हैं। और ये, ये तो हो गया हमारे चार ट्रेड। अभी मैं आपको बता देता इन दो लेवल्स के अलावा भी जो हमारे पास मार्केट में कल के लिए जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं वो कौन-कौन से हैं। मेन लेवल्स तो यही रहने वाले हैं 48,000 और 48,450। आपको कॉल बाइंग करनी है फिर पुट बाइंग करनी है, करनी है आपको इन्हीं लेवल्स के अराउंड में करनी पड़ेगी क्योंकि देखो कल के लिए क्या लग रहा है मेरे को, मार्केट ने एक बहुत बड़ी रेंज बना दी है तो मार्केट हो सकता है कि यहाँ पे फ्लैट ओपन हो, हल्का फुल्का गैप अप ओपन हो या फिर हल्का फुल्का गैप डाउन ओपन हो, मार्केट कंसोलिडेशन ही करेगा, हल्का धीरे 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 ऊपर जाएगा, फिर धीरे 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 करता हुआ मार्केट नीचे आएगा। और इसके अलावा मार्केट इस रेंज में कुछ भी मेरे को करते हुए दिखाई नहीं दे रहा। और आज मार्केट ने एक डोजी कैंडल भी बनाई हुई है। तो देखो डाउन साइड के जो हमारे सपोर्ट जोन रहने वाले हैं वो रहेगा, पहला रहेगा सैंतालीस हजार नौ सौ का, दूसरा रहेगा सैंतालीस हजार सात सौ साठ या फिर सात सौ पचास का। ये दो हमारे डाउन साइड के लिए सपोर्ट जोन रहने वाले हैं। और अपर साइड के जो अपर साइड के लिए जो रिजेक्शन जोन हमारे पास निकल के आएगा वो निकल के आएगा अड़तालीस हजार छह सौ बीस का। तो ये थे हमारे आज कल के लिए bank nifty के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। अभी हम बात करते हैं हमारी निफ्टी की। तो निफ्टी में आज मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया, कल ही मैं श्योर नहीं था निफ्टी के लिए, कल ही आपने वीडियो देखी होगी तो आपको समझ में आ गया होगा कि अपर साइड के लेवल्स की तो हमने बिल्कुल ही बात नहीं की थी, हमने सिर्फ डाउन साइड के लेवल्स की बात की थी और डाउन साइड में मैंने वो ट्रेड नहीं लिया आज। अभी हम बात कर लेते हैं निफ्टी के कल के इंपॉर्टेंट लेवल्स की। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं।
देखो अपर साइड के लिए मैं अभी भी कंफर्म नहीं हूँ क्योंकि निफ्टी चल रही है ऑल टाइम हाई पे, लेकिन bank nifty और finnifty अभी भी ऑल टाइम हाई पे नहीं है। और देखो मार्केट में जो अपने आईटी सेक्टर है, आईटी सेक्टर आज सवा परसेंट डाउन था, फिर भी मार्केट ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा आपको सोच समझ के मार्केट में अभी चलना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो हमारे कल के लिए जो लेवल्स रहने वाले वो सिर्फ और सिर्फ डाउन साइड के लिए, के लिए रहने वाले हैं। यदि मार्केट ने इक्कीस नौ सौ पैंसठ के लेवल को ब्रेक किया तो हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं, जिसका हमारा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस नौ सौ तीस का, दूसरा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस आठ सौ पिचासी का। अभी वो भली मार्केट ना इसको ना किसी भी कंडीशन में गैप ब्रेक करे इस लेवल को, फ्लैट ओपन होके ब्रेक करे, गैप अप ओपन हो, होके ब्रेक करे, फिर गैप डाउन ओपन होके थोड़ी बहुत देर कंसोलिडेशन करे एक डेढ़ घंटे, उसके बाद ब्रेक करे, किसी भी कंडीशन में मार्केट ब्रेक करे तो हमें यहाँ पे पुट बाइंग का ही ट्रेड लेना है। अभी हम बात करें कि भाई मान लो मार्केट अपसाइड में जाता है तो हमें अपसाइड की भी अपॉर्चुनिटी मिस नहीं करनी है, तो हम कब ट्रेड ले सकते हैं। तो भाई देखो एक चीज ध्यान देना, यदि मार्केट अच्छा खासा कंसोलिडेशन करके या फिर इंट्राडे में कोई पैटर्न बनाता है ना, तो उसी, उसी बेसिस पे आपको कल कॉल बाइंग का ट्रेड लेना है, वरना आपको कल कोई भी कॉल बाइंग का ट्रेड नहीं लेना है। कल के लिए जो हमारा पूरा फोकस रहना रह, रहेगा ना, वो इंट्राडे पैटर्न्स पर ही रहेगा अपर साइड के लिए, ठीक है। अपर साइड के लिए हम अभी कोई भी लेवल्स डिसाइड नहीं कर सकते हैं। अभी हम चलते हैं हमारे finnifty पे, जिसमें आज मैंने ट्रेड लिया था और छोटा मोटा लॉस हुआ था यहाँ पे, <clears throat> क्योंकि हम ऑलरेडी डिसाइड, डिसाइड करके गए थे कि यदि मार्केट थोड़ा बहुत गैप डाउन ओपन होने के बाद हमारे इस लेवल को ब्रेक करेगा, इक्कीस पाँच सौ के लेवल को ब्रेक करेगा, तो हम यहाँ पे एक कॉल बैंक का ट्रेड ले सकते हैं और वो ट्रेड मैंने लिया, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे रिवर्स करके मेरा स्टॉप लॉस खाया। ये, ये तो था आज का ट्रेड जिसमें छोटा लॉस हुआ कि क्वांटिटी मैंने ज्यादा यूज में नहीं ली थी, क्योंकि मैं अभी भी बोल रहा हूँ मैं कॉल बाइंग के लिए यहाँ पे अभी कंफर्म नहीं हूँ कि मार्केट यहाँ पे अपर साइड, अपर साइड में जा सकता है, नहीं। मार्केट ने अभी जैसे आपका पैटर्न बनाया हुआ है, बहुत कंफ्यूजिंग पैटर्न बनाया हुआ है। और देखो यहाँ पे एक और चीज बताता मैं आपको, ये आपको कोई पैटर्न दिख रहा है, ध्यान से देखो, हेड एंड शोल्डर, भाई इतना परफेक्ट मार्केट ने हेड एंड शोल्डर बनाया हुआ है, अभी तक एक्टिवेट नहीं किया मार्केट। इस पैटर्न को एक्टिवेट कब करेगा, जब मार्केट इक्कीस चार सौ दस के लेवल को ब्रेक करेगा। तो इक्कीस चार सौ, चार सौ दस के लेवल को अपने माइंड में याद रखना कि जैसे ही मार्केट इक्कीस चार सौ दस के लेवल को ब्रेक करेगा, हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड लेंगे। क्यों लेंगे, क्योंकि मार्केट एक अच्छे खासे सपोर्ट जोन को ब्रेक करेगा, प्लस मार्केट ने यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना दिया होगा, और जैसे ही मार्केट इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न का ब्रेकडाउन देगा, हम यहाँ पे पुट बाइंग का ट्रेड लेंगे, जिसका हमारा पहला टारगेट निकल के आएगा इक्कीस तीन सौ पचपन का, और दूसरा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस तीन सौ पंद्रह का, और तीसरा टारगेट निकल के आएगा इक्कीस दो सौ साठ का। इन तीन टारगेट के लिए हम यहाँ पे एक पुट बाइंग का ट्रेड ले सकते हैं, और अपर साइड के लिए हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं भाई। इंटरडे में ही यदि कोई मार्केट पैटर्न बनाएगा तो ही हम यहाँ पे कोई इंटर कॉल बाइंग का ट्रेड लेने वाले हैं, वरना हम यहाँ पे कोई भी कॉल बाइंग का ट्रेड कल के दिन नहीं लेने वाले हैं। और देखो शायद मार्केट ने bank nifty में भी हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनाया हुआ है, एक सेकंड देखने दो।
इतना परफेक्ट नहीं है जितना कि finnifty में बनाया हुआ है, लेकिन हाँ आप यदि सड़क से देखोगे तो यहाँ पे भी आपको एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिखाई दे जाएगा। तो भाई यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान देना, अपर साइड के लिए मैं अभी इतना कॉन्फिडेंट नहीं हूँ। अपर साइड में अभी अपनी पोजीशन साइजिंग का मैं बस 30 से 40% ही यूज कर रहा हूँ, या फिर कई बार तो जैसे आज के ट्रेड में मैंने अपर साइड के ट्रेड में बस मैंने 20 से 25% क्वांटिटी यूज की थी, क्योंकि अंदर से कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा। भाई देखो मार्केट गया, नीचे गया, कुछ ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, भाई कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा है मार्केट में अभी जिस हिसाब से मार्केट चल रहा है। तो मार्केट को इंट्राडे में अच्छा खासा कंसोलिडेशन करने दो या फिर बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न बनाने दो, उसके बाद ही हम यहाँ पे कोई कॉल बाइंग का ट्रेड लेते हुए मार्केट में अभी देखेंगे। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल।